दिसंबर सोलह सौ सड़सठ ईस्वी और दिल्ली सल्तनत की गद्दी पर बैठा था मुगल वंश का सबसे क्रूरतम शासक औरंगज़ेब। औरंगज़ेब की सभा में उस वक्त एक गहन विषय पर चर्चा चल रही थी और उसका कारण था पूर्व में मिली हार। एक ऐसी हार जिसने औरंगज़ेब के सैनिकों में डर पैदा कर दिया था। अपने सिपा सालार से औरंगज़ेब जो सुन रहा था कि पूर्व में जो अहोम देश था, जिसे आज हम आसाम के नाम से जानते हैं, उस अहोम देश के एक सेनानायक की वीरता ने पूरे के पूरे अहोम देश को मुगलों के साथ इतनी बड़ी टक्कर में लाकर खड़ा कर दिया था कि मुगल सेना बड़ी संख्या में होने के बावजूद हार जा रही थी। औरंगज़ेब को जैसे जैसी खबरें उनके सिपा सालार, उसके गुप्तचर दे रहे थे, उससे बरबस ही उसके मुख से छूट पड़ा कि आदमजात है या जिन्नात। नमस्कार, मेरा नाम है राधेश्याम शर्मा और आप देख रहे हैं हमारे ऐतिहासिक युद्धों की खास श्रृंखला the great wars of India, और जिसमें आज हम कथा लेकर आए हैं सरायघाट के युद्ध की। ये कथा है लक्षित बोरफुकन की, जिनकी वीरता, शौर्यता और रणनीतिक चपलता को अगर हम देखें तो उन्हें इतिहास में हम महाराणा प्रताप और छत्रपति शिवाजी के समकक्ष पाते हैं, लेकिन फिर भी इतिहास में उनका जिक्र नहीं है। कभी कभी मन में यह शंका उठती है कि हमें जो इतिहास पढ़ाया गया है उसे इतना संकुचित क्यों रखा गया है। इसी वजह से कहीं ना कहीं इतिहासकारों से शिकायत बनती ही है और ये बनना लाजमी भी है। लक्षित बोरफुकन को जानने से पहले हमें उस पृष्ठभूमि के बारे में जानना पड़ेगा जिसने लक्षित बोरफुकन को जन्म दिया, उनकी वीर गाथा और उनकी शौर्य गाथा को जन्म दिया। साल सोलह सौ बासठ ईस्वी में औरंगज़ेब ने दिल्ली की सल्तनत हथियाई, शाहजहां को कैद किया और उसके बाद उसने अपने सेना को, एक बड़ी सेना को पूर्व की तरफ रवाना किया। जनवरी सोलह सौ बासठ ईस्वी में मीर जुमला ने कूच बिहार पर आक्रमण किया और उस आक्रमण में मीर जुमला को जीत मिली। उस जीत से उत्साहित होकर मीर जुमला ने अहोम देश के पश्चिमी सीमा पर आक्रमण किया और पश्चिमी सीमा पर उसे सफलताएं एक के बाद एक मिलती गईं और इन्हीं सफलताओं की श्रेणी में सबसे पहली सफलता उसे मिली मान्हा से लेकर गुवाहाटी तक का जो क्षेत्र था वो उसके अंतर्गत आ गया और धीरे धीरे मीर जुमला आगे बढ़ता गया। उसने आगे जाकर समधारा पर आक्रमण किया, समधारा के बाद सिमलगढ़ और फिर वो अहोम देश की राजधानी गढ़गांव में सत्रह मार्च सोलह सौ बासठ ईस्वी में दाखिल हुआ और तब अहोम देश के राजा जयध्वज सिंह ने पहाड़ों पर शरण लेकर अपनी जान बचाई। सोलह जनवरी सोलह सौ तिरसठ ईस्वी में मुगलों और अहोम के बीच में एक संधि होती है। गिलजार घाट की संधि की शर्तों के अनुसार उन्हें मान्हा से लेकर गुवाहाटी तक का क्षेत्र वो मुगलों को देना पड़ा। इसके अलावा लगभग तीन लाख स्वर्ण मुद्राएं, तीस हजार सिल्वर यानी कि चांदी की मुद्राएं वो मुगलों को देनी पड़ी। जो सबसे लज्जाजनक शर्त थी इस संधि की शर्तों में, उनमें से एक थी राजा जयध्वज को अपनी एकमात्र पुत्री रामनी गभरू को और अपनी भतीजी को मुगल हरम में भेजना पड़ा। एक तरफ जहां अहोम राजवंश को हार मिली थी, वहीं दूसरी तरफ उनकी दो राजकुमारियां जिनकी आयु मात्र दस से बारह वर्ष के बीच में थी, उन्हें मुगल हरम में भेज दिया गया। ये कहीं ना कहीं बार बार अहोम देश के राजा राजा जयध्वज सिंह को अखर रहा था। अंदर से ये बात महसूस हो रही थी कि मैं शायद इस पद के लायक नहीं हूं मैं, और धीरे धीरे कर उनके स्वास्थ्य की हालत दिन प्रतिदिन बिगड़ने लगी और एक दिन वो मृत्यु को प्राप्त हुए। लेकिन मरने से पहले राजा जयध्वज सिंहा ने अगले होने वाले राजा राजा चक्रध्वज सिन्हा से यह वचन लिया कि वो अहोम राजवंश की अस्मिता पुनः स्थापित करेंगे, अहोम राजवंश का गौरव और उसकी शौर्यता पुनः स्थापित करेंगे। और राजा चक्रध्वज सिन्हा ने उन्हें वचन दिया कि ये होगा। सबसे पहले राजा चक्रध्वज सिन्हा ने राजनीतिक संबंधों को सही करना शुरू किया। उन्होंने दारंग की रानी गारोस और उसके साथ साथ जयंतिया से भी संबंध सही कर लिए और अब उन्हें एक सही सेनानायक की तलाश थी और उनकी तलाश जो है वो खत्म हुई लक्षित बोरफुकन पर। लक्षित बोरफुकन उस वक्त सिमलगढ़ दुर्ग की कमान संभाल रहे थे और साथ ही वो राज्य की घुड़साला की भी देखभाल कर रहे थे। उन्हें सेना नायक का पद दे दिया गया। लक्षित बोरफुकन को सेना नायक का पद देने के बाद राजा चक्रध्वज सिन्हा ने उन्हें अपने पास बुलाया, उन्हें अपनी उस कसम से अवगत कराया जो उन्होंने राजा जयध्वज सिन्हा को दी थी। लक्षित बोरफुकन ने उन्हें आश्वासन दिया कि हम मुगलों को अपनी जमीन से खदेड़ देंगे और अपने राज्य को पुनः स्थापित करेंगे, अपने गौरव को पुनः स्थापित करेंगे। लक्षित बोरफुकन ने अपनी सेना को तैयार करना शुरू कर दिया। गुरिल्ला युद्ध की शिक्षा देना, नई नावों का निर्माण करना जो कि तेज चलती हों, इसके अलावा नए शस्त्रों का निर्माण करना, नए अस्त्रों का निर्माण करना और हो सके तो बाकी जो छोटे छोटे राज्य हैं उनसे संधि कर उनके सैनिकों को अपने सैनिकों में मिला लेना। सत्ता और शक्ति किसी को भी अंधा बना देती है और यही जो है वो मुगलों के फौजदार फिरोज खान के साथ में हुआ। फिरोज खान ने सत्ता और शक्ति के घमंड में अहोम देश से कुछ लड़कियों की मांग की और इसी ने पूरे अहोम देश में गुस्से का माहौल पैदा कर दिया। बीस अगस्त सोलह सौ सड़सठ ईस्वी में अहोम देश की सेना गढ़गांव से निकली। पहले समधारा पहुंचे, समधारा से होते हुए उन्होंने इटाखुली, जो कि एक मुख्य दुर्ग था, उस पर अधिकार कर लिया। इटाखुली को अपने अधिकार में लेने के बाद लक्षित बोरफुकन ने सीधा गुवाहाटी पर आक्रमण किया। फिरोज खान को बंदी बना लिया गया, साथ में कई मुगल सैनिकों को मार दिया गया और उन्हें मानस रिवर यानी कि जो माना था उस वक्त, वहां तक खदेड़ दिया गया और खदेड़ कर उन्हें बाहर कर दिया गया। पूरा का पूरा माना से लेकर गुवाहाटी तक का क्षेत्र जो कि मुगलों के आधिपत्य में चला गया था, उसे फिर से वापस ले लिया गया था। और इसी के साथ ये खबर जैसे ही राजधानी गढ़गांव में पहुंचती है, राजा चक्रध्वज सिंह रो पड़ते हैं। रोते हुए उनके मुंह से बरबस शब्द छूट पड़ते हैं, अब मैं स्वतंत्र हूं। अपनी इस जीत से उत्साहित और अपनी स्वतंत्रता मिलने से उत्साहित राजा चक्रध्वज सिंह लक्षित बोरफुकन को राजधानी बुलाते हैं और उसके बाद उन्हें एक तलवार तोहफे में देते हैं। ये तलवार हेंगडेंग है, जिसका उल्लेख बार बार मुगलों ने किया हुआ है। दिसंबर सोलह सौ सड़सठ ईस्वी और दिल्ली सल्तनत की गद्दी पर बैठा हुआ औरंगजेब, पूरी मंत्रणा होने के बाद, पूरी राय शुमारी होने के बाद औरंगजेब एक फैसला करता है, हमें एक बड़ी सेना भेजनी पड़ेगी। और तब तय होता है अंबेर राजा के पुत्र राम सिंह को भेजने का। राम सिंह दिसंबर सोलह सौ सड़सठ ईस्वी में एक बड़ी सेना लेकर अहोम देश की तरफ रवाना हो जाते हैं। ये एक बड़ी सेना थी जिसमें कि दो हज़ार तीरंदाज, चार हज़ार के आसपास जो थे वो दक्ष सैनिक, तीस हजार के आसपास पैदल सैनिक, अठारह हजार घुड़सवार, तीन से चार हजार के आसपास तोपें, लगभग पांच हजार के आसपास बंदूकधारी थे। रणनीति और युद्ध नीति में लक्षित बोरफुकन को महारत हासिल हो गई थी और इसीलिए उन्होंने एक ऐसा स्थान चुना जहां पर मुगलों को रोका जा सकता है। उन्होंने चुना स्थान सरायघाट का। सरायघाट ये वो स्थान है जहां पर ब्रह्मपुत्र नदी अपने सबसे संकरे रूप में बहती है। लगभग एक किलोमीटर के आसपास का चौड़ा एरिया है और इसके दोनों तरफ पहाड़ियां हैं। ऐसे में अगर मुगल सेना को यहां से पार पाना होगा, यहां से पार होकर अगर अहोम के अंदर घुसना पड़ेगा तो उन्हें जलमार्ग का इस्तेमाल करना पड़ेगा। और लक्षित बोरफुकन को ये बात अच्छी तरह से पता थी कि मुगलों की जो जल सेना है वो कुछ खास ताकतवर नहीं है और इसीलिए लक्षित बोरफुकन ने अपनी तैयारी करते वक्त अपनी जल सेना को काफी बेहतर बनाया था।
सोलह सौ सड़सठ ईस्वी में निकली मुगल सेना वो फरवरी सोलह सौ उनसठ यानी कि सोलह सौ उनसठ में वो सरायघाट के पास पहुंचे। इसी बीच में लक्षित बोरफुकन ने पूरे के पूरे पहाड़ी इलाकों में और साथ ही आसपास के क्षेत्रों में वो मिट्टी की बड़ी बड़ी दीवारें बना दी थी और साथ ही छोटे मोटे दुर्ग खड़े कर दिए थे। इन दुर्गों को बनाने का काम जब चल रहा था तब लक्षित बोरफुकन ने एक दुर्ग को बनाने का काम अपने मामा को भी दिया हुआ था, लेकिन मामा को लगा कि अपना ही भांजा है तो अगर काम थोड़ा देर से भी होगा तो भी कुछ खास फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन लक्षित बोरफुकन को यह मंजूर नहीं था और उन्होंने अपनी तलवार को बाहर निकाला और अपने मामा पर चला दी और वहीं पर अपने मामा को मार दिया और साथ ही ये कहा कि मेरे देश से बढ़कर मेरे मामा नहीं है। संदेश साफ था कि स्वाभिमान के ऊपर किसी को तरजीह नहीं दी जाएगी और तेजी से वो दुर्ग का निर्माण पूरा हो गया। फरवरी सोलह सौ उनहत्तर यानी कि सोलह सौ उनसठ का समय जब राम सिंह ने अहोम देश के सैनिकों पर आक्रमण किया, लेकिन अहोम देश के जो सैनिक थे वो पहले से ही तैयार बैठे हुए थे और इसमें जो है मुगलों को हार मिली और ये हार का सिलसिला बार बार चलता रहा। राम सिंह को लगा कि नहीं, हमें साम दाम दंड भेद सबका इस्तेमाल करना पड़ेगा। उन्होंने यह अफवाह फैलाई कि लक्षित बोरफुकन एक लाख स्वर्ण मुद्राएं लेकर गुवाहाटी देने को तैयार हो गए हैं। ये खबर तेजी से हवा में फैली और तुरंत राजधानी गढ़गांव तक पहुंच गई। राजा चक्रध्वज सिंह को जैसे ही खबर मिली, उन्होंने पूरी अहोम सेना को सीधे सीधे मैदान में जाकर मुगलों से टक्कर लेने की अनुमति दे दी। राजा की आज्ञा थी और इसके बाद अल्बोई में एक युद्ध होता है जिसमें अहोम सैनिकों को पराजय मिलती है। ये पराजय बहुत बड़ी थी, इसमें लगभग दस हजार अहोम सैनिक मारे गए थे और इसी के साथ अहोम सैनिकों का मनोबल टूट जाता है। इधर अपनी जीत से उत्साहित होकर राम सिंह ने राजा चक्रध्वज सिंह के पास ये संदेश भिजवा दिया कि आत्मसमर्पण कीजिए और जो जो गिलजार घाट की संधि थी उसके अनुरूप जो जो शर्तें थी उन सब का पालन फिर से होगा। जब अहोम देश के राजा चक्रध्वज ने राम सिंह का संदेश ठुकरा दिया और उनकी शर्तों को मानने से इनकार कर दिया, तब राम सिंह काफी गुस्से में आ गए और उन्होंने आवेश में मुगल सेना को ये आदेश दिया कि इस बार आखिरी बार होगा और अब हम सिर्फ गुवाहाटी तक ही नहीं रुकेंगे, पूरे के पूरे अहोम राज्य को जो है मुगल शासन में मिला लेंगे।
अल्बोई के युद्ध में भयानक हार झेलने के बाद अहोम सैनिकों का मनोबल गिरा हुआ था। उधर उत्तर की तरफ से अटन बोरगुहन वो सेना का नेतृत्व कर रहे थे, जबकि दक्षिण की तरफ से सेना का नेतृत्व जो था वो लक्षित बोरफुकन के हाथों में था। लेकिन लक्षित बोरफुकन उस वक्त बीमार चल रहे थे और उनका उपचार चल रहा था, वो उठने की स्थिति में नहीं थे। तभी उन्हें खबर मिलती है कि मुगल सेना जो है वो सरायघाट के पास से गुजर चुकी है और अब धीरे धीरे वो कामरूप तक पहुंच रही है। लक्षित बोरफुकन को ये समझ में आ गया कि अगर मुगल सैनिक जो है वो कामरूप तक पहुंच गए तो इसके बाद जो है वो अहोम देश को बचाना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। उस बीमारी की स्थिति में वो अपने बिस्तर से उठते हैं, सात नावों को अपने साथ लेते हैं और उसके बाद वो युद्ध भूमि में प्रवेश करते हैं। युद्ध भूमि में प्रवेश करने के बाद वो वहां मौजूद सैनिकों से कहते हैं कि जाओ, जिसको जाना है वो चले जाए, जिसको युद्ध से भागना है वो भाग जाए, लेकिन जब अपने देश पहुंचो, जब गढ़गांव पहुंचो, जब अहोम देश के राजा के पास पहुंचो तो उन्हें यह संदेश देना कि लक्षित बोरफुकन जब तक आखिरी उसकी श्वास बाकी थी तब तक उसने अपने देश के लिए, अपने देश के आत्मगौरव के लिए युद्ध किया। ये वो शब्द थे जिसने पूरे के पूरे अहोम सेना में एक नई भावना का संचार कर दिया, एक नए जोश, नए ऊर्जा का संचार कर दिया। और इसके बाद अहोम देश के सैनिकों ने वहां जो तांडव मचाया, इसका साक्षी इतिहास रहा है। कहते हैं कि जब शंकर डमरू लेकर नाचते हैं त्रिनेत्र खोलकर, कुछ ऐसा ही वहां पर हुआ था, कुछ ऐसा ही अहोम देश के सैनिकों ने किया था। वो मुगल सैनिकों पर टूट पड़े। कुछ ही मिनट के अंदर वहां पर चार हजार मुगल सैनिकों की लाशें पड़ी हुई थी। इसके बाद मुगल सैनिक अचानक पीछे हटने लगते हैं। ये युद्ध अपने पूरे जोरों पर था, तभी अचानक एक ऐसी घटना होती है जिससे मुगल सैनिक और ज्यादा हताश हो जाते हैं। उनके जल सेना प्रमुख मुनव्वर खान को गोली मार दी जाती है और मुनव्वर खान को गोली लगते ही पूरी की पूरी जल सेना बिखर जाती है और जल सेना के बिखरते ही ब्रह्मपुत्र नदी के सहारे आगे बढ़ने वाली पूरी की पूरी मुगल सेना का सफाया शुरू हो जाता है। मुगल सैनिकों को अहोम देश के सैनिक खदेड़ना शुरू करते हैं। ये पहली बार था जब मुगलों को एक बहुत बड़ी हार मिली थी और बहुत ही लज्जाजनक पराजय हुई थी। और ये हुआ था सिर्फ और सिर्फ एक व्यक्ति की वजह से, ये हुआ था लक्षित बोरफुकन की वजह से, उनकी वीरता की वजह से और उनके कुछ चंद शब्दों, सेना नायक की उस छवि की वजह से जिसमें उन्होंने अपने देश को हमेशा ऊपर रखा है। सोलह सौ सड़सठ के बाद सोलह सौ उनहत्तर ये दूसरा मौका था जब मुगल सेना को इतनी बड़ी और भारी पराजय का सामना करना पड़ा था, वो भी चंद हजार अहोम सैनिकों के हाथों से।
इसके बाद मुगल सेना पीछे हट गई। हालांकि बाद में सोलह सौ इकहत्तर में और एक आक्रमण हुआ था, लेकिन वो भी नाकाम कर दिया गया और इसके बाद मुगल सेना ने अहोम की ओर आंख उठाकर भी नहीं देखा। ये थी कथा अहोम देश के स्वाभिमान की, ये थी कथा लचित बोरफुकन की वीरता की। आज सेना लचित बोरफुकन के सम्मान में एक मेडल जारी करती है जिसे उन कैडर्स को दिया जाता है जो उसके लायक है। भूले बिसरे भारतीय इतिहास के कुछ पन्नों को फिर लाऊंगा मैं। तब तक के लिए चैनल पर बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।